पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि जो अमेरिकन राय ग्रास है इसे किस तरह से लगाया जाता है। आज के इस व्हिडिओ में हमने जो भी बरसीम और जई बोने की जो लाइव प्रैक्टिकल किस तरह से बोया जाता है हमने आज के वीडियो में देखा है। जो एस एस पी पाउडर है, सिंगल सुपर फॉस्फेट, आप देख सकते हैं सिंगल सुपर फॉस्फेट पाउडर यहाँ पर डाल लेनी है। पूरे आप एकदम सटीक तरीके से देख सकते हो किसान साथियों, जो अमेरिकन बरसीम से डालना है यहाँ पर देख सकते हो, जो हमारी मुट्ठी होती है मुट्ठी में बीज।
बीज किस है
फिलहाल हम यहाँ पर जई भी डाल रहे हैं, थोड़ी सी पतली पतली यहाँ पर जई डालेंगे हम।
डालने
के बाद हमें जो उसके मिट्टी के आड़ जैसे करना है वो किस तरह से की जाता है वो भी हम लाइव में एग्जाम्पल मैंने यहाँ से पानी तोड़ा है, पानी छोड़ा है, तो क्या होता है यहाँ से पानी का जो ये बहाव ये बहाव फास्ट होता है।
देखिए।
और जो भी बीज हमने यहाँ पर जो फट्टी हो गादी वाफे के सामने हमने डाला है ये बह जाने की ज्यादा संभावना होती है। इससे क्या हो। नमस्कार किसान भाइयों, राम राम, सत श्री अकाल, क्या हालचाल। तो Yash Goat Farm And Seeds इस यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो किसान भाई आज के इस वीडियो में हम बरसीम डालने वाले हैं और जो जई बोला जाता है वो जई डालने वाले हैं। तो तत्पूर्वी मैं आपको बता देता हूँ किसान साथियों, जो सर्दियों के मौसम में पिछली बार हमने जो यहाँ पर राय ग्रास बोया था और राय ग्रास बोने के बाद किसान साथियों आप देख सकते हो अमेरिकन राय ग्रास है किस तरह से यहाँ पर आ गया है। पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि जो अमेरिकन राय ग्रास है इसे किस तरह से लगाया जाता है, इसके बारे में पूरा प्रैक्टिकल रूप रूप में एक वीडियो हमने बनाया था। तो इसका ही यहाँ पर जो प्लॉट है किसान साथियों आप देख सकते हो, जो अमेरिकन राय ग्रास है वो बोने के बाद डालने के बाद पूरा यहाँ पर जर्मिनेशन हंड्रेड परसेंट हो गया है। और लगभग लगभग किसान साथियों इसका हाइट भी आप देख सकते हो सात आठ इंच तक इसका हाइट हो गया है। तो फिलहाल किसान साथियों हम आज के इस वीडियो में बरसीम डालने वाले हैं और जो जई डालने वाले हैं आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर हमारे पास जई का भी बीज है, तो जई का बीज किस तरह से होता है आप देख सकते हो। और फिलहाल हमारे पास बरसीम ग्रास है, लगाने के लगाने से पहले हमारे पास दोनों बीज अवेलेबल है। उसके बाद जो आ, मैं बताता रहता हूँ कि जो ऐसा हमको इसको फट्टी वाफा बोला जाता है, ऐसा वाफा हमको पहले से तैयार कर लेना है। इससे पहले भी जमीन की सारी तैयारी हमें कर लेनी है। तो उसके बाद में बीज डालने से पहले हमें जो एस एस पी पाउडर है, सिंगल सुपर फॉस्फेट, आप देख सकते हो ये हमें फर्टिलाइजर के दुकान में इजीली मिल जाती है। आ, सबसे पहले हमें ये सिंगल सुपर फॉस्फेट पाउडर यहाँ पर आ, डाल लेनी है। तो वो किस तरह से डाली जाती है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ।
तो किसान साथियों ये जो सिंगल सुपर फॉस्फेट पाउडर है ये क्यों डलवानी चाहिए, क्योंकि सर्दियों के मौसम में सर्दियों के मौसम में क्या होता है, जो भी बीज हम जमीन में डालते हैं वो जमीन में जमीन से निकलने के लिए बहुत सारी मशक्कत होती है, आ, बहुत सर्दी होती है, सर्दी ठंडी होती है, इसके कारण बीज निकलने में निकलने में बहुत तकलीफ होती है। तो ये जो S S P powder single super phosphate powder है किसान साथियों, इससे क्या होता है, जमीन में गर्मी तैयार होती है एक प्रकार की, और जो बीज हमने डाला है जमीन में वो हंड्रेड परसेंट अंकुरित होता है, जर्मिनेशन होता है। और इसके साथ साथ ये खाद का भी हमारा काम करता है। जो जमीन की सुपीकता है किसान साथियों, जमीन की सुपीकता भी यहाँ पर होती है। तो ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं, इसलिए हमें कौन सा भी बीज बोने से पहले ये जो एस एस पी पाउडर है, सिंगल सुपर फॉस्फेट पाउडर यहाँ पर डाल के लेनी है। तो किसान साथियों आप देख सकते हो यहाँ पर जो पहला पार्ट है हमारा, यहाँ पर हमने वाफा फट्टी तैयार कर लिया है। उससे पहले बीज बोने से पहले किसान साथियों यहाँ पर पूरा जो सिंगल सुपर फॉस्फेट है, एस एस पी पाउडर है, यहाँ पर पूरा मैंने यहाँ पर छिड़क लिया है। सिंगल सुपर फॉस्फेट छिड़क लेने के बाद बारी आती है किसान साथियों बीज डालने की। तो आप हमारे पास ये देख रहे होंगे एक के जी का पैकेट है, एक के जी बरसीम हम डालने वाले हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो अमेरिकन राय ग्रास है और ये भी अमेरिकन बरसीम है, देख सकते हो आप जो अमेरिकन बरसीम का सीड से वो किस तरह से यहाँ पर दिखता है। तो आप पूरे आप एकदम सटीक तरीके से देख सकते हो किसान साथियों जो अमेरिकन बरसीम है वो किस तरह से बीज होता है। सिंगल सुपर फॉस्फेट होने के बाद अभी बीज की बारी आती है, तो हम पहले बीज यहाँ पर डाल लेते हैं। तो ये बीज किस तरह से डालना है यहाँ पर देख सकते हो, जो हमारी मुट्ठी होती है मुट्ठी में बीज लेना है किसान साथियों, और बीज ला मुट्ठी में लेने के बाद यहाँ पर इस तरह से हमें बीज छिटकना है। पूरा एक समान तरीके पर यहाँ पर बीज हमें छिटकना है। बरसीम घास आप सभी प्रकार के पशुओं के लिए इसका चारा दे सकते हो। बहुत सारे किसानों के सवाल थे कि हम जो बरसीम घास होता है वो किस तरह से लगाना लगाते हैं, किस तरह से लगाना चाहिए।
ऐसे बहुत सारे अलग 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 किसानों के यहाँ पर सवालात रहते हैं। उसी आप सभी किसानों के सवालात के ऊपर मैं पूरे दिन ब दिन किसान साथियों पूरे प्रैक्टिकल वीडियो बनाता रहता हूँ, क्योंकि बहुत किसानों के सवाल रहते हैं बरसीम कैसे डालना है, जई कैसे बोना है, अमेरिकन राय ग्रास कैसे डालना है, नेपियर कैसे लगाना है, तो मैं पूरा प्रैक्टिकल आपको दिखाता रहता हूँ। ज्यादा होता है। तो और भी सवाल हो गए किसान साथियों आपने कि जो बरसीम सीड्स होता है हम एक एकड़ में कितना बोना है, बीघे में कितना बोना है। तो किसान साथियों बहुत सारे अलग अलग जगह ऐसी होती कि किस जगह पर बीज ज्यादा बोया जाता है, किस जगह पर बीज कम भी बोया जाता है। तो हमारे हिसाब से जो बरसीम का सीड से बीज है एक एकड़ में पंद्रह सोलह, कोई बीस केजी भी डालता है, कोई पच्चीस केजी भी डालता है और कोई बारह केजी भी डालता है, जिसके जिसके ऊपर डिपेंड रहता है। तो ये जो बरसीम डालने के बाद किसान भाइयों इसका जर्मिनेशन कैसा होता है, ये जमीन से निकलने के बाद इसका पहला कटाव कब आता है, सेकंड कटाव कब आता है, इसको पानी कैसा देना है, जो भी आपकी समस्या रहती है किसान साथी है उस समस्या आपको यहाँ पर लाइव में देखने के लिए मिलती जाएगी। फिलहाल यहाँ पर जो बरसीम ग्रास है किसान साथियों, हमने यहाँ पर डेमोनेशन के लिए आपको दिखाने के लिए चार फट्टी यहाँ पर डाला है। किसान साथियों यहाँ पर हमने बरसीम डाला है और अभी जई की बारी आई है। जई भी किस तरह से लगाया जाता है मैं आपको लाइव तरीके पर दिखाई देता हूँ। सारे जगह पर इसे जई बोला जाता है, यहाँ पर इसको ओट भी बोला जाता है और भी इसके कुछ अलग नाम होंगे। ये जो गेहूं जैसे दिखने वाला, मतलब ये गेहूं नहीं है, ये चावल के जो पहले छिलके रहते उस तरह से दिखाई जाता है। हम ये जो जई है किसान साथी, इस जई को हम छिटक कर भी लगा सकते हैं और ट्रैक्टर और बैल के साथ इसके बुआई भी हम कर सकते हैं। तो फिलहाल हम डेमोनेशन के लिए कर रहे हैं, किस तरह से आता है, किस तरह से दिखता है, कैसा चलता है। बहुत किसानों को मालूम भी है जई का रिजल्ट, इससे दूध भी बढ़ता है, बहुत सारे किसानों को मालूम भी नहीं है। तो फिलहाल हम यहाँ पर जई भी डाल रहे हैं, थोड़ी सी पतली पतली यहाँ पर जई डालेंगे हम, क्योंकि क्या होता है किसान साथियों, इसका जो हम पीछे से जो फुटा होते हैं वो फुटाव थोड़े ज्यादा होते हैं, इसलिए हम इसे थोड़ा सा पतला डालेंगे, क्योंकि ज्यादा यहाँ पर बीज की संख्या हम ज्यादा डालेंगे तो फिर से प्रॉब्लम दिक्कत होगी, इसलिए हम थोड़ा सा पतला पतला इसे डाल लेंगे।
हम अपने पशुओं के लिए, बकरी के लिए, सभी प्रकार के जानवर के लिए जो जई है, इस जई की भी बुआई हम कर सकते हैं। इसे लगाने का सीजन अभी स्टार्ट हो गया है। सर्दियों के दिनों में ये जई बोई जाती है, वो किस तरह से हम लगा सकते हैं बहुत सारे किसानों को मालूम नहीं है और बहुत सारे किसानों को मालूम भी है। जिन किसानों को इसके बारे में मालूमात नहीं है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी जा रही है। जिसको जानकारी पसंद आती है वो जानकारी देख सकते हैं, उससे जानकारी पसंद नहीं आती वो चुप बैठ सकते हैं, क्योंकि जो खाली पीली लोग रहते हैं उन्हें सिर्फ दूसरों को सताने में मजा आता है। इसलिए जरूरतमंद किसान देख सकते हैं, बाकी को देखने की कोई जरूरत नहीं है। तो हमारा जो जई है वो जई भी यहाँ पर पूरा डालकर तैयार हो गया है। तो किसान साथी, यहाँ पर हमने बरसीम का बीज डाला है, जई का भी बीज डाला है। बीज डालने के बाद हमें जो उसके मिट्टी के आड़ जैसे करना है वो किस तरह से की जाता है वो भी हम लाइव में देखिए। इससे हमें जो लोखंडी पंजा बोलते हैं इसकी जरूरत होगी, तो इसे हमें इस तरह से करना है। तो इससे क्या होता है किसान साथियों, जो बीज होता है जब हम पानी देने वाले पानी से बह नहीं जाएगा, इसलिए हमें बीज ऐसा जमीन में यहाँ पर मिक्स करवाना है, मिट्टी में मिक्स हो जाता है ये सिर्फ। तो किसान साथियों, जो बीज डाला है हमने, बीज डालने के बाद इसको हमने मिट्टी के इधर उधर ऐसा कर दिया है, वो भी किस तरह से किया है आपने लाइव तौर पर देखा होगा। तो बीज डालने के बाद किसान साथियों अहम प्रश्न आता है पानी का। बहुत सारे किसानों के सवाल रहते हैं कि हम पानी किस तरह से दे सकते हैं और पानी किस तरह से देना चाहिए। फिलहाल यहाँ पर पानी चालू है। तो यहाँ पर मेरे पास यहाँ पर इसको बारदाना बोला जाता है, पोता बोला जाता है, ये है। तो ये किस काम आता है किसान साथियों, एक आप लाइव में देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हमने जो बीज डाला है तो हम डायरेक्टली यहाँ पर पानी देंगे तो यहाँ से पानी के बहाव से क्या होगा, जो जमीन के ऊपर जो बीज पड़ा है किसान साथियों, बीज पानी के बहाव से उधर बह जाएगा। इसलिए हमें इस पोते का हम जुगाड़ कर रहे हैं, ये आप भी कर सकते हो। और फर्स्ट टाइम पानी देते समय किसान साथियों हमें क्या करना है, जो पानी का बहाव है वो पानी का बहाव एकदम धीमा रखना है, क्योंकि ज्यादा फास्ट हम बहाव हम रखेंगे तो हमारा बीज बह जाने की संभावना होगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा जुगाड़ है वो किस तरह से काम आता है।
ये दे दिया हमने यहाँ पर बारह, देख सकते हो आप। क्योंकि क्या होता है किसान साथियों, यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से पानी तोड़ा है, पानी छोड़ा है, तो क्या होता है यहाँ से पानी का जो ये बहाव ये बहाव फास्ट होता है और जो भी बीज हमने यहाँ पर जो फट्टी हो गादी वाफे के सामने हमने डाला है, ये बह जाने की ज्यादा संभावना होती है। इससे क्या होगा किसान साथियों, आप देख सकते हो ये ये जो पानी का जो बहाव है ये इस बारदाने के इस पोते से ऊपर से जाएगा, तो इससे क्या होगा, ये बीज हमारा उधर जाने की संभावना नहीं होती। इसी प्रकार से हमें पहला पानी देना है और पानी देते समय हमें जो पूरे वाफे पूरे तुड़ुम्ब यहाँ पर भरवा के रखना है। तो फिलहाल देख सकते हो किसान साथी, यहाँ पर हमने पानी भी छोड़ा है। पानी भी किस तरह से देना चाहिए, लगाना चाहिए, ये भी मैंने आपको लाइव तरीके पर यहाँ पर समझा दिया है। तो आज के इस वीडियो में हमने यहाँ पर लाइव टेक्निक पर यहाँ पर बरसीम डाला है और यहाँ पर कुछ जई भी डाला है। इससे पहले किसान साथी यहाँ पर आपके सामने है लाइव पर, यहाँ पर हमने जो अमेरिकन राय ग्रास है वो डाला था। वो डालने के बाद यहाँ पर आप उसका प्लॉट भी देख सकते हो लाइव पर किस तरह से इसका प्लॉट आ गया है। और आगे आने वाले समय में, आने वाले दिनों में यहाँ पर जो अमेरिकन बरसीम हमने डाला है, ये बरसीम में किस तरह से आता है, किस तरह से जर्मिनेशन होता है, किस तरह से उसका हाइट होता है, बाकी इसके बारे में और और जो भी आपको समस्या होगी, दिक्कत होगी, वो लाइव में हम समझा देने का प्रयास यहाँ पर करेंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में हमने जो भी बरसीम और जई बोने की जो लाइव प्रैक्टिकल किस तरह से बोया जाता है हमने आज के वीडियो में देखा है। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे कि जो AlfaAlfa जो रचका ग्रास, लूसन घास होता है, उसे किस तरह से डाला जाता है, उसे किस तरह से लगाया जाता है, उसके बारे में ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो डाले, फिर भी मैं इसके बारे में नए वीडियो बनाने का यहाँ पर प्रयास करूंगा। और जो भी आ, सारे जो बीज होते हैं, सीड्स होते हैं, इसके बारे में आ, समय समय पर, टाइम टाइम पर मैं पूरी इंफॉर्मेशन देने का आपको प्रयास करता हूँ। तो आज के वीडियो में यहाँ पर ही रुकते हैं। ऐसे ही चारा संबंधित, खेती संबंधित नए वीडियो देखने के लिए किसान साथियों हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट करो। इससे क्या होगा कि ऐसे ही चारे संबंधित, खेती संबंधित मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा। तो रुकते हैं आज के वीडियो में, मिलते हैं जल्दी से जल्दी। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।